दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ऑफलाइन फ्रीलांसिंग का जरिए बताने वाला हूँ जिससे आप वीकेंड पे बस एक घंटा स्पेंड करके मंथली चार से पाँच हज़ार रुपये कमा सकते हो। अब मैं वीकेंड पे इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप एक अगर वर्किंग प्रोफेशनल हो, मंडे टू सैटरडे आप काम कर रहे हो, तो बेसिकली आपके पास टाइम नहीं रहता है। और संडे को अगर आप फ्री हो और आप एक घंटा इस काम के लिए स्पेंड करते हो तो मंथली आप चार से पाँच हज़ार रुपये कमा सकते हो, विच इज़ वन आवर का थाउजेंड रुपीज़ आप चार्ज कर सकते हैं। लेकिन ऐसा कौन सा ऑफलाइन तरीका है जिससे आप साइड अर्निंग कर सकते हैं, ये जानने के लिए आप जरूर इंटरेस्ट रहेंगे। मैं बताता हूँ, डोंट वरी। मैं बात कर रहा हूँ बेसिकली कंप्यूटर हार्डवेयर इंजीनियर की। हाँ, लेकिन आपको कंप्यूटर हार्डवेयर इंजीनियर बनने के लिए तो बहुत टाइम लगता है। इस एक वीडियो से कैसे हम हार्डवेयर इंजीनियर बनेंगे, लेकिन इस एक वीडियो से ऐसे एक ट्रिक आप सीखोगे जिसकी ज़रूरत बहुत सारे लोगों को होती है। जैसे कि बहुत सारे लोगों के पास कंप्यूटर तो होता है लेकिन वो इतना टेक्निकल साउंड नहीं होते, मतलब उनको कंप्यूटर के बारे में इतना पता नहीं होता है। उनका कंप्यूटर बहुत ही स्लो हो रहा है, चल ही नहीं रहा है, तो उनको आइडिया नहीं रहता है क्या करना है। तो ऐसे केस में जनरली क्या किया जाता है, अगर उनका Windows करप्ट हो चुका है या बहुत स्लो हो चुका है, उन्होंने बहुत सारे तरीके किए फास्ट करने के लेकिन नहीं हो रहा है, तो ऐसे केस में Windows को फास्ट करने के लिए ही है Windows को फॉर्मेट करना पड़ता है। बहुत सारी बार तो करप्ट होता है Windows बहुत सारे कंप्यूटर और लैपटॉप में, और बहुत सारी बार स्लो होता है, तो उससे हम फास्ट करने के लिए Windows को रीफॉर्मेट, मतलब पुराना Windows हटा के नया Windows इंस्टॉल करते हैं। लेकिन उसके लिए Bootable Pendrive बनाना पड़ता है। Bootable Pendrive कैसे बनाना होता है, उसके बाद Windows step by step कैसे इंस्टॉल होगा, वो Windows 8.1, 10 हो सकता है या Windows 11 जो लेटेस्ट वर्जन है, कोई भी Windows हो वो आप उसे इंस्टॉल करके दे सकते हो। और उसके लिए हार्डली एक घंटा लगता है, एक घंटे से भी कम टाइम लगता है, लेकिन इसका नॉलेज अगर आपके पास है तो आप एक घंटे का एक हज़ार रुपये चार्ज कर सकते हैं, डेफिनेटली चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि हार्डवेयर इंजीनियर इसका एक हज़ार से डेढ़ हज़ार रुपये तक चार्ज करते हैं खाली Windows इंस्टॉलेशन और सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन का। तो बेसिकली Windows इंस्टॉलेशन यहाँ पे मैं Step By Step आपको बताने वाला हूँ कंप्यूटर के अंदर कि भाई किस तरह से हम Bootable Pendrive बनाएंगे एंड Windows को इंस्टॉल करने वाले हैं। बेसिकली आपको हार्डवेयर इंजीनियर तो नहीं बनना है, लेकिन एक हार्डवेयर की चीज़ ऐसे सीखनी है जिससे आपका भी फायदा होने वाला है। अगर आपका सिस्टम भी करप्ट हो जाता है, Windows करप्ट हो जाती, तो आप उसे री इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं, वो मैं आपको यहाँ पे Step By Step बताने वाला हूँ। तो चलिए मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। लेट्स begin. तो दोस्तों आपको सीखना है कि भाई अपने कंप्यूटर की या किसी और के भी कंप्यूटर की Windows को रीइंस्टॉल कैसे किया जाता है, करप्ट विंडो को कैसे हम इंस्टॉल कर सकते हैं, पुराना विंडो हटा के नया विंडो कैसे डालते हैं, राइट। तो ये मैं Step By Step बताने के लिए सबसे पहले स्क्रीन पे लेके जाऊंगा जहां पे हम Bootable Pendrive बनाएंगे। सबसे पहला स्टेप है हमारा क्रिएट Bootable Pendrive या बूटेबल डीवीडी, बट अभी डीवीडी का तो ज़माना गया है, तो मैं रिकमेंड करूंगा Pendrive यूज़ कीजिए। तो आपके पास eight G B sixteen G B का है तो well and good, eight G B का Pendrive है तो भी बूटेबल यहाँ पे बन जाएगा Pendrive Windows 11 का। और अगर थर्टी टू जी बी कोई भी Pendrive रहने दो, बट एट जी बी से कम रहेगा तो ये Bootable Pen Drive नहीं बनेगा। तो आपको एक पेन ड्राइव खरीदना पड़ेगा which is around cost like दो सौ सौ तीन सौ रुपये लगता है लाइक आठ जी बी का pen drive, I, I think so, right. Amazon पे आप देख लेना। तो वो पेन ड्राइव लेना, आपके कंप्यूटर को अटैच कर देना। जैसे आप पेन ड्राइव आपकी कंप्यूटर को लगा देते हो, सबसे पहले करना क्या है, पेन ड्राइव आपको पूरा पूरा ब्लैंक रखना है, उसमें कोई भी फाइल नहीं रखना है, याद रखिए, क्योंकि वहाँ पे, अ, Windows आप क्या करने वाले बूटेबल बनाए हुए। हाँ, उस Bootable Pendrive में कुछ और फाइल स्टोर करनी है, बूट होने के बाद वो कर सकते हैं आप, पहले मैं बता देता हूँ, right. So don't worry about it. तो पूरा पूरा पेन ड्राइव ऐसा नहीं कि भाई उसकी जो स्पेस बाकी, जैसे यहाँ पे मेरे पास थर्टी टू जी बी का पेन ड्राइव अभी, तो मैं थर्टी टू जी बी या सिक्सटी फोर जी बी का लगाऊँ तो सिक्सटी फोर जी बी में मेरा आठ जी बी या सात जी बी ही Windows ने ले लिया, राइट। Windows में Bootable Pendrive हमने क्रिएट कर लिया, तो बाकी का जो स्पेस है वो हम यूटिलाइज कर सकते हैं आराम से, उसमें फोल्ड, फाइल फोल्डर रख सकते हैं। So don't worry about it कि भाई आपका कौन से जी बी का है, उसका आप Bootable Pendrive तैयार करो। अब करना क्या है, सबसे पहले आपको Microsoft dot com website visit करना है, जो कि मैंने यहाँ पे Microsoft dot com website visit किया है। इसके अंदर आपको राइट साइड में यहाँ पे दिखाई देगा ऑल माइक्रोसॉफ्ट प्रोडक्ट्स, तो इसमें जाकर आपको फ्री डाउनलोड्स एंड सिक्योरिटी में क्लिक करना है। यहाँ पे मैं Step By Step चीज़ें बता रहा हूँ कि Windows, अ, सारे Windows आपको कहाँ पे मिलेंगे। आप Windows 11 का डायरेक्ट देख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे पहले सारी चीज़ें Step By Step बताने वाला हूँ। तो नीचे स्क्रॉल कीजिए, आपको office, Xbox, games, Windows option दिखाई दे रहे हैं, लेकिन सबसे पहला ऑप्शन Windows है और हमारा काम Windows से रिलेटेड है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, राइट। जैसे मैं Windows पे क्लिक करूँगा, now just scroll down हो गया, you will get all the Windows like Windows 11, Windows 10 and Windows 8.1। तो अगर आपको 8.1 का Bootable Pendrive बनाना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, 10 का बनाना है तो आपको यहाँ पे, एंड Windows 11। फिलहाल हम Windows 11 का बनाना चाहते हैं तो इस पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे देखिए, पहले क्या होता था, Windows 10, 8 या उसके पहले जो Windows 7 था उसको बूटेबल बनाने के लिए एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की हमें ज़्यादातर ज़रूरत पड़ती थी, क्योंकि Windows खाली आईएसओ फाइल प्रोवाइड करता था। तो आईएसओ फाइल यानी कि Windows की सारी की सारी कॉम्प्रेस फाइल वहाँ पे रहती थी। अब उस फाइल को हमें बूटेबल क्रिएट करने के लिए हमें पावर आईएसओ जैसे सॉफ्टवेयर की मदद लेनी पड़ती थी। मैंने पहले भी इसका एक वीडियो बनाया था, उस टाइम पे 3 साल पहले बनाया था बेसिकली। उस टाइम पे हम पावर आईएसओ यूज़ करते थे, लेकिन अभी पावर आईएसओ की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Windows के अंदर बेसिकली हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं Windows की एक यूटिलिटी, और उस यूटिलिटी की मदद से यहाँ पे Bootable Pendrive बना सकते हैं। ये मुझे भी आइडिया नहीं था, हमारे जो टेक्निकल पर्सन है भूषण जी, उन्होंने मुझे बताया कि सर हम ये करते हैं, क्योंकि सारे ऑफिस के टेक्निकल काम वही मैनेज करते हैं। तो उन्होंने कहा कि Bootable Pendrive बनाने के लिए आप Windows ने यूटिलिटी भी प्रोवाइड की है, जिसके जरिए हम डायरेक्टली Bootable Pendrive बना सकते हैं। अब मैं पहले बूटेबल करके इंस्टॉल करता था जब, अ, मैं Windows 7 या Windows 8.1 यूज़ करता था बेसिकली, राइट, मेरे क्लासेस में वगैरह। अब यहाँ पे मैं दिखाऊँ, नीचे स्क्रॉल करके आपको दिखा रहा हूँ Windows 11 इंस्टॉलेशन असिस्टेंट आपको दिखाई दे रहा है, क्रिएट Windows इंस्टॉलेशन मीडिया आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे, और तीसरा है download Windows 11 disk image ISO। तो अगर आपको यहाँ पे थर्ड पार्टी यूज़ करना है, जैसे मैंने बोला पावर आईएसओ सॉफ्टवेयर है जिसके जरिए आप बूट करना चाहते हो, तो ये वाला लास्ट वाला ऑप्शन चूज कीजिए, download Windows 11 disk image, right. हमें ये करना नहीं है, हमें directly Bootable Pendrive Windows की यूटिलिटी से बनानी।
तो यहाँ पे ये create Windows installation 11 installation media हर एक में मिलेगा आपको, Windows 10 में मिलेगा, Windows 8.1 में भी मिलेगा। तो यहाँ पे क्लिक करके आप जा सकते हैं डाउनलोड बटन पे क्लिक करके, लेकिन उसके पहले बिफोर यू बिगिन कुछ इंस्ट्रक्शन है वो भी देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन देख लीजिए। देखिए जो भी चीज़ आप सीख रहे हो पहले अच्छे से सीख लीजिए, तभी आप ये लोगों को सर्विस देने वाले हो तो उसके कंप्यूटर में कुछ गड़बड़ ना करके रख दो, राइट। तो इसलिए पहले देख लो कि भाई Bootable Pendrive बनाते समय क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है। पहली चीज़ है कि भाई यूएसबी Pen Drive लगा के रखो अपने कंप्यूटर को, जो कि मैंने लगा के रखा है। यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन भी होना चाहिए, यूएसबी Pen Drive लगा के रहना चाहिए, या फिर अगर आपके पास Pen Drive नहीं तो एट जी बी का डीवीडी आप डाल के रखो डीवीडी ड्राइवर में, बट अभी डीवीडी ड्राइव कोई ज़्यादा यूज़ नहीं करता है तो उस केस में यहाँ पे उसे छोड़ दो, राइट। तो ये चीज़ें उन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शन बताए, साथ में उन्होंने बताया कि Windows 11 बस 64 बिट ही मिलता है, राइट, इसमें 32 बिट नहीं मिलता है। Windows 10 और 8.1 32 बिट में मिलता है। तो अगर उस पर्सन को, पर्टिकुलर पर्सन को Windows 32 बिट चाहिए तो Windows 10 में जाने के लिए बोलो, क्योंकि कुछ पुराने एप्लीकेशंस वो यूज़ कर रहा है, जैसे Photoshop 7 वो यूज़ कर रहा है, एग्जाम्पल के लिए मैं बोल रहा हूँ, राइट। तो Photoshop 7 जो सॉफ्टवेयर है, लाइक वो सॉफ्टवेयर चलाने के लिए उसको Windows 32 बिट ही चाहिए, 64 बिट में इंस्टॉल नहीं हुआ, या टैली का पुराना वर्जन यूज़ कर रहा है वो, तो बेसिकली उसके लिए उसको चाहिए यहाँ पे कौन सा version, that is 32 bit. So यहाँ पे 64 बिट जो है Windows 11 में एक ही अवेलेबल है, 32 बिट उन्होंने हटा दिया है, राइट। सो आप Windows 11 इंस्टॉल करो, 64 बिट ही इंस्टॉल होगा और लेटेस्ट एप्लीकेशन सारे 64 बिट पे ही होते हैं। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि भाई 64 बिट ही डाल दीजिए, लेकिन 64 बिट डालते समय एक बात याद रखिए, एटलीस्ट फोर जी बी की रैम तो रहना ही चाहिए आपके computer. To G B RAM पे तो ये चलेगा नहीं, four G B, eight G B और सिक्सटी जी बी है तो बल्ले बल्ले, I mean to say well and good, okay. So यहाँ पे ये ऑप्शन सारे दिखाई दे रहे हैं आपको। उन्होंने बताया कि भाई ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं। तो मैंने जो मेन इंस्ट्रक्शन है वो बता दिया आपको। अब मैं डाउनलोड बटन पे क्लिक करता हूँ। सबसे पहले ये मीडिया क्रिएशन टूल है, ये यूटिलिटी यहाँ पे डाउनलोड हो रही है Windows की बेसिकली, और ये टूल को आपको जैसे ही डाउनलोड हो जाता है इस पर क्लिक करके इसे इंस्टॉल करना है Step by Step. ये पॉपअप बताएगा कुछ, तो इसे येस करना है जैसे आप इसे रन करोगे। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं मैंने इसे रन किया और सबसे पहले वो पूछेगा कि भाई टर्म्स एंड कंडीशन, आप अगर एग्री हो तो इसे एग्री कर लो। यहाँ पे देखो ये टर्म्स एंड कंडीशन अभी इतने सारे पढ़ने की जरूरत नहीं भाई, माइक्रोसॉफ्ट ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है, तो चलो इसे इंस्टॉल कर लेते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं, राइट। तो टर्म्स एंड कंडीशन को आप एक्सेप्ट कीजिए, पहला steps, okay. Getting few things ready. उसके बाद यहाँ पे दिखा दे रहा है सिलेक्ट लैंग्वेज, यहाँ पे लैंग्वेज सिलेक्ट कर लीजिए, इंग्लिश लैंग्वेज यूनाइटेड स्टेट में यहाँ पे रखा हूँ Windows 11। आप यहाँ पे जाकर लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ये ड्रॉप डाउन तभी आएगा जब ये use recommended are options for this PC, मतलब इस पर्टिकुलर सिस्टम के लिए जो ऑप्शंस रिकमेंडेड है वो उसने लेनी है। ये अनचेक कीजिए, फिर यहाँ पे जाकर आप चेंज कर सकते हैं कि भाई आपको लगता है यार नहीं यूएस नहीं अलग कुछ चाहिए तो आप ले सकते हैं। फिलहाल तो ये एज इट इज़ रहने दो, इसे चेक रहने दो, Windows 11 चाहिए। नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पे वो पूछ रहा है कि भाई Pen Drive आपने लगा दिया है तो यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए यूएसबी फ्लैश ड्राइव, या फिर आईएसओ फाइल आपको चाहिए, बाद में डीवीडी में बर्न करना है उसको, तो ये आईएसओ फाइल भी डाउनलोड यहाँ से कर सकते हैं, but we don't need ISO file, directly USB flash drive यानी कि Pen Drive हम सिलेक्ट करेंगे एंड नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद उसने ऑटोमेटिकली Pen Drive डिटेक्ट कर लिया है, जो कि है रिमूवेबल ड्राइव्स जी, याद रखिए।
Okay, and now let's go ahead. मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट बटन पे जैसे ही क्लिक करूँगा यहाँ पे आ जाएगा। अगर एक बात याद रखना है और एक चीज़, रिफ्रेश ड्राइव लिस्ट भी दिया है यहाँ पे ऑप्शन। रिफ्रेश ड्राइव लिस्ट का मतलब है कि अगर आपके पास कोई और ड्राइव है, जी ड्राइव ने दो तीन अपने ड्राइव इंसर्ट किए, वो नहीं आ रहा है तो रिफ्रेश कीजिए, वो आ जाएगा, राइट। ओके, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करता हूँ क्योंकि मेरा जी ड्राइव है जिसमें मैंने ऑलरेडी Bootable Pendrive तैयार करना है, राइट। तो मैंने वो लगा के रखा है। Okay, now it is starting now. तो इससे थोड़ा सा टाइम देते हैं हम लोग, इसका परसेंटेज होने दो और जैसे हो जाता है फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे पहले डाउनलोड ही हो जाता है, उसके बाद प्रोग्रेस होता है zero to hundred percentage progress होने के बाद आपको दिखाई दे रहा है your flash drive is ready, ये मैसेज आ जाता है। उसके बाद आप फिनिश बटन पे क्लिक कीजिए। फिनिश बटन पे क्लिक करते ही this may take a few minutes, और जैसे ही आप इसे फिनिश करते हो, मैं अभी आपको दिखाना चाहूँगा, मैं विंडोज़ ई बटन प्रेस करता हूँ और विंडोज़ ई बटन प्रेस करने के बाद मैं यहाँ पे जा रहा हूँ दिस पीसी में। तो फाइल एक्सप्लोरर में आप देख सकते हैं यहाँ पे यूएसबी ड्राइव तैयार हो चुका है। मैं इसे ओपन कर देता हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये Bootable Pendrive बन चुका है। यहाँ पे बूट आपको दिखाई दे रहा है, ई एफ आई, सोर्सेस, सपोर्ट, ऐसे अलग अलग फोल्डर यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। बेसिकली यहाँ पे अभी ये फो बेसिकली यहाँ पे अभी पेन ड्राइव बनने के बाद मेन काम चालू होता है। मतलब पहले पेन ड्राइव तो बनाना पड़ेगा, Step by Step पहले Bootable Pendrive बनाओ, जैसे मैंने स्टेप्स बताया। तो पेन ड्राइव रेडी होने के बाद आगे के स्टेप जानेंगे कि भाई विंडोज़ को हम कैसे, पुरानी विंडोज़ को हटा के नई विंडोज़ कैसे इंस्टॉल करेंगे, मतलब विंडोज़ इंस्टॉलेशन का प्रोसेस अभी Step by Step मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए विंडोज़ इंस्टॉलेशन की प्रोसेस को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब इस Bootable Pendrive को मैं मेरे लैपटॉप या कंप्यूटर जो भी बेसिकली उसको लगा दूंगा और उसके बाद मैं उस लैपटॉप को रिस्टार्ट करूंगा। सबसे पहले अगर वो चालू है तो रिस्टार्ट कीजिए, नहीं चालू है तो स्टार्ट कीजिए। और स्टार्ट करते ही एक चीज़ याद रखनी है, आपको उसके बायोस सेटिंग में चले जाना है। तो बायोस सेटिंग में कैसे जाएंगे मैं यहाँ पे दिखाने वाला हूँ आपको। तो यहाँ पे मैंने सिस्टम को स्टार्ट कर दिया है और Bootable Pendrive तो ऑलरेडी लगा दिया और उसके बाद मैंने डिलीट बटन कीबोर्ड पर प्रेस कर दिया। अब डिलीट बटन इसलिए मैंने प्रेस किया क्योंकि मैं बायोस सेटिंग में जाना चाहता हूँ। अब मेरे केस में यहाँ पे डिलीट की है। बहुत सारे बेसिकली जो ब्रांडेड लैपटॉप होते हैं उसमें एफ टू होता है, कभी-कभी एफ टेन भी होता है बायोस में जाने के लिए। लेकिन अगर आपका सिस्टम है बेसिकली तो उसमें डिलीट की ही कॉमन की है जिससे आप बायोस में जा सकते हैं। जैसे यहाँ पे गीगाबाइट का ये जो है बेसिकली मदरबोर्ड है उसका बायोस यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो साटा कनेक्टेड है बेसिकली यहाँ पे आपके कंप्यूटर में एच डी डी हो सकती है, लैपटॉप या कंप्यूटर में एच डी डी हो सकती है, हार्ड डिस्क हो सकती है, साटा हो सकती है। मेरे इसमें यहाँ पे देख सकते हैं आप N four SATA one twenty eight G B की यहाँ पे साटा लगी है, राइट। यहाँ पे साटा स्टोरेज ड्राइव है बेसिकली, और इसी को मैं फॉर्मेट मारने वाला हूँ। इसके अंदर ऑलरेडी Windows इंस्टॉल है, उसी को मैं पहले आ, क्या करूँगा, फॉर्मेट कर दूंगा पूरा पूरा और नया Windows इंस्टॉल करूँगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो Pendrive लगा दिया ना बूट सीक्वेंस में, Pendrive यहाँ पे पहले पोजीशन पे आ चुका है। अगर यहाँ पे पहली पोजीशन पे नहीं है तो उसे पहली पोजीशन पे लाना है। मतलब अगर आपको Pendrive से Windows इंस्टॉल करना है तो बेसिकली यहाँ पे आपको जाना है माउस लेके। माउस यहाँ पे काम करता है इस वाले बायोस में, ये गीगाबाइट का जो लेटेस्ट बायोस है उसमें माउस काम करता है। बहुत सारे बायोस ऐसे होते हैं जहाँ पे माउस काम नहीं करता है, बस कीबोर्ड से आपको अप एंड डाउन एरो सेलेक्ट करना है, एंटर से एक्सेप्ट करना है, और एक्सेप्ट और सेव करने के लिए F10 होता है या एंटर होता है। एंटर से आप एक्सेप्ट कीजिए, एंटर करके फिर से यस बटन पे टैप कीजिए, एंटर कीजिए, मतलब सेव हो जाता है। तो यहाँ पे आप माउस से काम कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि भाई आपका बूटेबल सीक्वेंस कैसे रखना है, मतलब Pendrive से बूट करना है, सीडी से करना है, यहाँ पे सीक्वेंस आ जाता है। तो डीवीडी ड्राइव या सीडी, सीडी नहीं डीवीडी ड्राइव होता है बेसिकली कनेक्टेड रहेगा तो वो भी दिखाई देगा यहाँ पे। फिलहाल मैं तो यही सीक्वेंस रखने वाला हूँ कि भाई मेरा जो है Pendrive से ही यहाँ पे बूट हो जाए। तो मैंने उस पर क्लिक किया, Pendrive ऑलरेडी सिलेक्टेड है, एंड उसके बाद मैं इसे सेव कर दूंगा। सेव करने के लिए बेसिकली F10 ये शॉर्टकट की कॉमन होती है, F10 करती ही सेव एंड एग्जिट ऑप्शन आ जाता है, F10, और यहाँ पे एस पे मैं टैप कर रहा हूँ या क्लिक कर रहा हूँ बेसिकली। तो जैसे मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे आप देख सकते हैं अब सिस्टम दोबारा रिस्टार्ट होगा। अब मैंने किया क्या, पहले ही बताया मैंने, कंप्यूटर को स्टार्ट किया, अगर ऑलरेडी चालू है तो रिस्टार्ट कीजिए, डिलीट बटन दबा दीजिए, बायोस में चले जाइए और बायोस में आपको बूटेबल सीक्वेंस में बूट सीक्वेंस ढूंढना है। बूट सीक्वेंस में पुराने Windows में किस तरह का बूट सीक्वेंस रहता था उसका एक झलक यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ पे उस स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है, ये मैंने पहले भी रिकॉर्ड किया था, उसका वीडियो भी है। अगर आपका Windows पुराना है या बायोस अलग है तो वो वाला पर्टिकुलर वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, जिसमें मैंने ऑलरेडी बताया कि भाई Bootable Pendrive के जरिए कैसे फॉर्मेट करते हैं, तो वो ज़रूर वीडियो चेक कीजिए अगर आपका बायोस अलग है तो। तो उसमें मैंने सीक्वेंस Step By Step सिखाया है, मतलब वहाँ पे माउस यूज़ नहीं होता, खाली कीबोर्ड का यूज़ करना पड़ता है। तो वो वीडियो आप जरूर देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी। मैंने ये आइडिया इसलिए दे दी क्योंकि आपको ओवरऑल आइडिया होना चाहिए, आपका बायोस अलग आ गया तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके बाद क्या आ रहा है, Step By Step मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए आ रहा है, उसके बाद इंग्लिश, यूनाइटेड स्टेट्स, ये एज इट इज़ रहने दो, यूएस रहने दो, और इसे कीबोर्ड लेआउट वगैरह चेंज करने की जरूरत नहीं। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करो। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इंस्टॉल नाउ बटन पे क्लिक करना है आपको और रिपेयर योर कंप्यूटर। तो एग्जिस्टिंग Windows को रिपेयर करना है तो यहाँ पे जा सकते हैं, बट अभी हम Windows को इंस्टॉल कर रहे हैं तो इंस्टॉल नाउ बटन पे क्लिक करेंगे। सेटअप ही स्टार्टिंग आ जाएगा, उसके बाद कुछ सेकेंड्स यहाँ पे लोडिंग के लिए लेगा। तो यहाँ पे उसके बाद प्रोडक्ट की की विंडो आ चुकी है। अगर आपके पास प्रोडक्ट की है, आपने ऑलरेडी Windows को परचेस किया है, तो वो प्रोडक्ट की यहाँ पे डाल के नेक्स्ट कीजिए, राइट। या फिर अगर आपने लैपटॉप जहाँ से परचेस किया है या जब भी आपने लैपटॉप परचेस किया तो उसकी Windows की की निकाल के रखिए। अपने Windows जो इंस्टॉल Windows है ना उसकी की पहले निकाल के रखिए अगर आपने लैपटॉप खरीदा तो। ये मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में बताया, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि भाई अगर आपका Windows एग्जिस्टिंग Windows की प्रोडक्ट की आपको जाननी है तो उसकी की कैसे निकालते हैं, वो भी मैंने बताया। तो आपका पहले से जो Windows है वही की आप यहाँ पे डाल सकते हैं। हाँ, इन केस में आपके पास ना प्रोडक्ट की है ना पहले Windows का भी प्रोडक्ट की, मतलब पहले लैपटॉप का प्रोडक्ट की है, तो I don't have product key के साथ आगे बढ़िए। और there are lot so many options कि भाई बिना प्रोडक्ट की का आप Windows कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे वो चीज़ें नहीं बताऊँगा, बट यहाँ पे मैं बस अभी आगे इंस्टॉलेशन स्टेप्स बताने वाला हूँ कि करना क्या आगे, राइट। तो फिलहाल आ, मैं तो बोलूँगा कि जेन्युइन Windows अगर आपके पास है तो वेल एंड गुड, राइट। तो इसके लिए यहाँ पे आगे स्टेप्स बताने वाला हूँ कि भाई नेक्स्ट करना क्या है। यहाँ पे Windows ऑपरेटिंग सिस्टम आपको सिलेक्ट करना है। जैसे आपके पास Windows 11 होम का लाइसेंस हो सकता है, उसकी प्रोडक्ट की हो सकती है या कोई और हो सकता है, जो भी बेसिकली है वो आप सिलेक्ट कीजिए। मैं यहाँ पे मेरे केस में Windows 11 प्रो सिलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद नेक्स्ट बटन पे यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे I accept agreement आ जाता है, इसे आपको एक्सेप्ट करना है और यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे फिर से क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे अपग्रेड Windows, जो ऑलरेडी पुराना Windows है उसमें अपग्रेड करना है या फिर आपको कस्टम इंस्टॉलेशन में जाना है। आपको उसमें से कस्टम इंस्टॉलेशन में जाना है क्योंकि Windows यहाँ पे अपग्रेड नहीं करना है, Windows इंस्टॉल करना है बस। ये जो Windows Pen Drive के अंदर है वो इंस्टॉल करना है। उसके बाद यहाँ पे वो पूछ रहा है कि भाई आपको इंस्टॉल करना कहाँ पे। यहाँ पे स्पेशली आपको ध्यान रखना है ये चीज़ें करते समय, क्योंकि ये आपके हार्ड डिस्क और एसएसडी का पार्टीशन आता है। ये याद रखिए, हार्ड डिस्क एक स्टोरेज ड्राइव होता है, एसएसडी भी स्टोरेज ड्राइव होता है। एसएसडी ये लेटेस्ट स्टोरेज ड्राइव है, हार्ड डिस्क ये पुराना स्टोरेज ड्राइव है। बेसिकली हार्ड डिस्क एक मैकेनिकल डिवाइस है। हार्ड डिस्क और एसएसडी क्या होता है इसके अभी डेडिकेटेड वीडियो बनाए जिसकी लिंक आपको दे दूंगा। तो बेसिकली यहाँ पे मैंने एसएसडी कनेक्ट करके रखा है, तो मेरे एसएसडी का यहाँ पे स्टोरेज दिखाई दे रहा है। वन ट्वेंटी जी बी का एसएसडी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा वन वन एट जी बी जो है बेसिकली पार्टीशन टू है, जिसमें ऑलरेडी प्राइमरी पार्टीशन करके इसका नेम है। प्राइमरी पार्टीशन में ही हमारा Windows ज़्यादातर इंस्टॉल रहता है, ज़्यादातर नहीं मतलब प्राइमरी में रहता है, याद रखना है, ओके। तो यहाँ पे ऑलरेडी फ्री स्पेस 57 जी बी, मतलब इसमें ऑलरेडी Windows की फाइल है पहले भी बहुत कुछ। और अब मैं क्या करूँगा, इसी में ही मेरा Windows, पहले वाला Windows को हटा के इसी में मैं नया Windows डालने वाला हूँ। नीचे आपको पार्टीशन थ्री दिखाई दे रहा है, इसमें कुछ नहीं है, रिकवरी पार्टीशन है और ये एम एस आर रिजर्व पार्टीशन है, ये Windows के साथ रहता ही रहता है, इससे आपको कुछ करना नहीं है। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा पार्टीशंस आपके केस में हैं, जैसे यहाँ पे आपके केस में पार्टीशन फोर फाइव और भी है और वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पेस है, तो समझ जाना वो आपका डी ड्राइव ई ड्राइव है। बेसिकली डी ड्राइव का भी यहाँ पे दिखाई देगा, ई ड्राइव का भी दिखाई देगा। डी ड्राइव में स्टोरेज होता है हमारा। जनरली क्या होता है, जब हम कंप्यूटर खरीदते हैं तो जो कंप्यूटर बेचने वाला वो क्या करता है, आपको सी ड्राइव के अलावा डी और ई ड्राइव अलग अलग ड्राइव लोकल स्टोरेज ड्राइव बना के देता है, जिसमें आप फाइल रख सकते हैं। इन केस अगर आप Windows को फॉर्मेट मारना चाहते हैं तो डायरेक्टली इस ड्राइव को फॉर्मेट मार दीजिए जहाँ पे आपका Windows इंस्टॉल है, तो जिसमें डी और ई ड्राइव की फाइल्स एज इट इज़ रहती। तो हमें डी और ई ड्राइव को फॉर्मेट नहीं मारना रहता है अगर आपके कंप्यूटर में एक्स्ट्रा ड्राइव्स है तो हमें बस सी ड्राइव को फॉर्मेट मारना पड़ता है। एंड हमारे केस में ये प्राइमरी ड्राइव ही सी ड्राइव है, इससे ही फॉर्मेट मारना है, राइट। क्योंकि हमारे केस में एक ही एस एस डी इंस्टॉल है वन ट्वेंटी जी बी का और उसी में ही सब कुछ है बेसिकली। तो मैं क्या करने वाला हूँ अभी, मैं इसे फॉर्मेट मारने वाला हूँ, लेकिन इसके पहले अगर सपोज जो पर्टिकुलर यूज़र है उसने बोला कि यार मेरे इसी में ही इंपॉर्टेंट फाइल है, मेरे डेस्कटॉप पे इंपॉर्टेंट फाइल थे, डॉक्यूमेंट में इंपॉर्टेंट फाइल थे, तो मैं इसे फॉर्मेट नहीं मारूंगा, डायरेक्टली इसे सिलेक्ट करते ही मैं नेक्स्ट करूँगा। इसे सिलेक्ट करके फॉर्मेट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन है, देखिए मैं इसे फॉर्मेट ही नहीं करूँगा क्योंकि इसमें मेरी इंपॉर्टेंट फाइल है, मैं नेक्स्ट करूँगा तो होगा क्या, ध्यान से सुनिए। इसे मैं नेक्स्ट करूंगा तो यहाँ पे ये पुराना Windows भी रखेगा और मेरा नया Windows भी इंस्टॉल होगा। लेकिन ये तभी आपको नेक्स्ट करना है जब आपके पास यहाँ पे ज़्यादा स्पेस फ्री है। मेरे पास fifty seven G B space free है तो मैं आसानी से कर सकता हूँ। लगभग आपके पास 50 से 60 जी बी फ्री होना ही चाहिए, तब जाकर आप यहाँ पे Windows को डायरेक्ट इंस्टॉल कर सकते हैं नेक्स्ट बटन पे क्लिक करके। स्पेस फ्री होगा तो, अगर आपके पास यहाँ पे स्पेस फ्री नहीं है इस ड्राइव में तो आपको ये पुराना Windows फॉर्मेट मारना ही पड़ेगा और उसमें पुरानी फाइल छप चली जाएगी, राइट। एक काम कर सकते हैं कि भाई उस हार्ड डिस्क को या एसएसडी को दूसरी जगह पे लगा के, दूसरे कंप्यूटर में लगा के बैकअप ले सकते हैं। एक चीज़ ऑलरेडी है कि बैकअप ले लो, उसकी फाइल्स ले लो, सी ड्राइव में जो इंपॉर्टेंट फाइल है उसे निकाल लो, आप एक्सटर्नली दूसरे कंप्यूटर को अटैच कर सकते हैं उसे, राइट। तो वहाँ पे अटैच कर लो और उसके बाद उसे उसका डेटा निकाल लो और उसके बाद फिर इसे फॉर्मेट के लिए भेज लो। लेकिन हमारे केस में इसमें जो डेटा पड़ा है ना वो इंपॉर्टेंट नहीं है, तो मैं इसे डायरेक्ट फॉर्मेट यहाँ पे कर दूंगा। तो पुराना पूरा का पूरा ड्राइव फॉर्मेट हो जाएगा, पुराना Windows पूरा निकल जाएगा, पुरानी फाइल्स निकल जाएगी, सॉफ्टवेयर निकल जाएगा, सब कुछ निकल जाएगा। तो मैं यहाँ पे फॉर्मेट पे क्लिक करूँगा और ओके करूँगा, क्योंकि मेरे केस में इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन आपके केस में इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट बटन पे क्लिक करके आगे बढ़िए। तो वो जो पर्टिकुलर पुराना Windows है वो Windows डॉट ओल्ड करके हमारे सी ड्राइव में एक फोल्डर बन के आ जाता है, Windows डॉट ओल्ड, और उसमें सारी फाइल रहती है। वो बाद में फिर आप क्या करो, उसमें फाइल ले लो जो इंपॉर्टेंट है और बाकी की डिलीट मार दो। Windows डॉट ओल्ड को आप बाद में डिलीट मार सकते हैं क्योंकि वो अलग सा फोल्डर बनता है। अब मैंने इसी को ही फॉर्मेट कर दिया। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो स्क्रीन आती है ना Windows के सेटअप में, ये होती है आपके हार्ड डिस्क के साथ आप खेल रहे हो, तो आपको कौन सा ड्राइव फॉर्मेट करना है कौन सा नहीं करना है उसे ध्यान से कीजिए। गलती से आपने इंपॉर्टेंट ड्राइव फॉर्मेट कर दिया, डी और ई ड्राइव में डेटा पड़ा है उसी को फॉर्मेट कर दिया, तो भाई उसका तो डेटा चला गया ना क्लाइंट का। तो ये बात याद रखो भाई करते समय, राइट। तो फॉर्मेट करते समय कौन सा ड्राइव फॉर्मेट करना है उसे अच्छे से देख लो, राइट। प्राइमरी ड्राइव हमारा प्राइमरी ड्राइव रहता है जिसमें हमारा Windows रहता है, और सेकेंडरी ड्राइव नीचे आ जाएगा, रिकवरी के बाद सेकेंडरी आएगा, डी और ई में सेकेंडरी लिखा रहता है। सिंपल है, याद है, याद रखो पहचानने का, राइट। तो मैंने सारी चीज़ें बता दी। अब मैंने फॉर्मेट भी किया क्योंकि मेरा यहाँ पे कुछ जाने वाला नहीं था, मतलब इंपॉर्टेंट फाइल नहीं थी आई मीन टू से। मैं नेक्स्ट करता हूँ, इसी में मैं Windows इंस्टॉल कर रहा हूँ। एक और चीज़, मैं यहाँ पे पार्टीशन भी कर सकता हूँ। अगर मुझे लगा कि यार मुझे यहाँ पे वन वन एट जी बी ना इसका सिक्सटी जी बी अलग करना है जिसमें सी ड्राइव मुझे रखना है और सिक्सटी जी बी मुझे स्टोरेज रखना है, मतलब मुझे डी ड्राइव यहाँ पे बनाना है। अब जाहिर सी बात है कि मेरे पास one one eight G B available है क्योंकि वन ट्वेंटी जी बी का एस एस डी लगा है। अगर आपके पास वन टी बी का हार्ड डिस्क है तो वन टी बी यहाँ पे पूरा पूरा दिख रहा है, सी ड्राइव पड़ा है, तो आप उसको पार्टीशन यहाँ पे भी कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ। इसको सिलेक्ट कीजिए और इसे डिलीट कीजिए। जैसे आप इसे डिलीट करोगे, मैं आपको वो भी दिखा रहा हूँ अभी प्रैक्टिकल करके।
जैसे आप इसे डिलीट करते हो तो ये पूरा का पूरा जो है ना यहाँ पे आप दिखाई देगा अनअलोकेटेड स्पेस में चला जाएगा। अब अनअलोकेटेड स्पेस में जाते ही आप इसे न्यू बटन पे क्लिक कीजिए। इन्हें आप डिलीट कर सकते हैं, ये बाद में फिर से तैयार हो जाते हैं, डिलीट करना है तो कर सकते हैं, बट मेरे केस में अभी मैं नहीं कर रहा हूँ मैं, लेकिन इसका अनअलोकेटेड स्पेस तैयार कर रहा हूँ। ये देखिए, जैसे मैं न्यू बटन पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे न्यू बटन तभी हाईलाइट होगा जब आप उस पूरे स्पेस को डिलीट करके पार्टीशन टू को मैंने डिलीट कर दिया, मतलब जो मेरा प्राइमरी पार्टीशन उसे डिलीट कर दिया और उसे अनअलोकेटेड स्पेस में कन्वर्ट कर दिया। और उसके बाद मैं यहाँ पे डालूंगा सिक्सटी जी बी के लिए साठ हज़ार डाल दूंगा, साठ हज़ार एम बी डाल दूंगा। साठ हज़ार एम बी से यहाँ पे सिक्सटी जी बी का अलग सा ड्राइव यहाँ पे तैयार हो जाएगा। और वो सिक्सटी जी बी का ड्राइव कैसे आएगा मैं आपको दिखाता हूँ। अप्लाई, ओके। हाँ, उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं साठ जी बी का साठ हज़ार डाल दिया, अनअलोकेटेड स्पेस है। यहाँ पे फिफ्टी एट जी बी का एक नया ड्राइव तैयार हो चुका है, मतलब साठ हज़ार डाल दिया, अप्रोक्स सिक्सटी जी बी तक आ रहा है। यहाँ पे फिफ्टी एट जी बी का जो ड्राइव दिखाई दे रहा है ना, बेसिकली ये वाला, ये वाला ड्राइव है आपका अभी तैयार किया हुआ drive, which is part primary हो गया। अब यहाँ पे एक और अनअलोकेटेड है क्योंकि हमने साठ जी बी का तैयार कर लिया। और यहाँ पे फिर से न्यू बटन पे क्लिक करो और अप्लाई करो। अब देखिए यहाँ पे भी प्राइमरी आ चुका है। अब इसमें इसे प्राइमरी रखना है या इसे प्राइमरी रखना है वो आपके ऊपर है, मतलब जिसमें आपको Windows इंस्टॉल करना है, इसमें करना है तो इसमें कीजिए, इसमें करना है तो इसमें कीजिए। लेकिन आप इसे अगर इंस्टॉल कर देते हो तो ये आपका आपको सेकेंडरी ड्राइव, मतलब यहाँ पे इसमें डाटा स्टोर कर सकते हैं, डी ड्राइव बन के ये आपके पास आ जाएगा। तो मैं अभी इस फिफ्टी एट जी बी में Windows इंस्टॉल कर देता हूँ, ये जो फिफ्टी एट जी बी दिखाई दे रहा है, और ये जो सिक्सटी जी बी इसे छोड़ दो। इसे सिक्सटी जी बी को क्या करना है आपको as a storage drive use करना है, डी ड्राइव वगैरह। तो यहाँ पे डिलीट करते ही अनअलोकेटेड स्पेस में कन्वर्ट हो जाता है पूरा का पूरा पार्टीशन। अगर आपकी हार्ड डिस्क को आप पहली बार इंस्टॉल कर रहे हो तो अनअलोकेटेड ही मिलेगा, राइट। नया हार्ड डिस्क आपने खरीदा और उसमें Windows इंस्टॉल कर रहे हो तो अनअलोकेटेड मिलेगा। नया एस एस डी खरीदे हो तो वो वहाँ पे अनअलोकेटेड स्पेस आएगा। तो न्यू पे क्लिक करके पार्टीशन तैयार करने होते हैं। और अगर आपने पुराना हार्ड डिस्क फॉर्मेट के लिए लिया तो आपको वहाँ पे पार्टीशन पहले से रहेंगे, तो ध्यान रखिए उन पार्टीशंस को डिलीट मत कीजिए या फॉर्मेट मत कीजिए जिनमें आपका इंपॉर्टेंट डेटा है। क्लियर है? तो आपको डिलीट करना ही नहीं पाई, पहले से पार्टीशंस तैयार है तो रहने दीजिए, नहीं है इसलिए मैंने पार्टीशन तैयार करके दिखाया फॉर्मेट करके। और उसके बाद आप ऊपर देखोगे यहाँ पे पार्टीशन टू भी तैयार हो चुका है, क्योंकि एक सिस्टम ड्राइव तैयार हो चुका है, रहने दो इसे एज इट इज़। ये सिस्टम ड्राइव, ये रिकवरी ड्राइव या फिर ये रिजर्व स्पेस, ये एज इट इज़, इन्हें छेड़ना नहीं है, बस आपको जाना किस पे है, मतलब छेड़ना किसे, फिफ्टी एट जी बी को। तो यहाँ पे जाकर इसे सिलेक्ट कर दीजिए नेक्स्ट, और मैं इसे ओके बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं ओके करूँगा, now you can see guys, ये Windows इंस्टॉलेशन चालू हो चुका है फिफ्टी एट जी बी के अंदर। सिक्सटी जी बी ये अलग सा होगा क्योंकि मैंने यहाँ पे पार्टीशंस कर दिया अलग अलग, और फिफ्टी एट जी बी में मेरा पूरा का पूरा Windows यहाँ पे इंस्टॉल होगा। तो यहाँ पे परसेंटेज आपको दिखाई दे रहा है वन टू थ्री फोर, ये हंड्रेड परसेंटेज होने के लिए कुछ टाइम लेगा, मैं इसे फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ।
तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंटेज हो चुका है और जैसे ही हंड्रेड परसेंटेज हो जाता है, यहाँ पे Windows needs to restart to continue, restart now button पे आप डायरेक्ट क्लिक करोगे तो भी चलेगा, या फिर यहाँ पे कुछ सेकंड्स काउंट हो जाते हैं और वो ऑटोमेटिक रिस्टार्ट भी हो जाता है। तो जैसे आप रिस्टार्ट कर लेते हो उसके बाद आपको एक चीज़ करनी है, आपका Pen drive निकाल लेना है गाइस। यस, Pen drive अगर आप रखोगे वैसे ही तो दोबारा वो बूटिंग चालू होगा Pen drive के अंदर से ही। आपका Pen drive में से Windows ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुका है आपके एसएसडी में या आपके हार्ड डिस्क में, लेकिन अगर आपने Pen drive वैसे रखा Bootable Pen Drive तो वापस वो बायोस में चला जाएगा और बूटिंग यहाँ से चालू करेगा। इसलिए पहले Pen drive निकालो। जैसे सिस्टम रिस्टार्ट होता है, इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाता है, Pen drive निकाल लो, क्योंकि बाकी की सारी चीज़ें अभी Windows के अंदर मतलब एसएसडी के अंदर आ गई, सारी फाइल्स इंस्टॉल हो गई है। उसके बाद आपको करना क्या है, बस इसे नेक्स्ट नेक्स्ट गेटिंग स्टार्टेड वगैरह आगे वो चीज़ें करनी है, बेसिकली उतनी करनी है। वो ऑटोमेटिक होने के बाद तो Windows रेडी हो जाएगा। वो सारी चीज़ें तो वैसे ऑटोमेटिक होती है, लेकिन कुछ स्टेप्स है जो आपको करनी पड़ेगी, मैं अभी बताने वाला। तो Pen drive निकालना मत भूलिए। जैसे ही इंस्टॉलेशन कंप्लीट होता है, हंड्रेड परसेंटेज सिस्टम रिस्टार्ट होता है। हाँ, अगर आप Pen drive निकालना भूल गए और Windows फिर से लोड हो गया Pen drive से, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं। बाद में आप Pen drive निकालो और कंप्यूटर को रिस्टार्ट करो, इतना ही करो, बस टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि अगर आप Pen drive निकालना तो मैं भूल गया, कोई प्रॉब्लम नहीं। क्योंकि होता क्या है कि Pen drive लगा के रखने से वो बायोस फिर से रीड हो रहा है और बायोस में से फिर से Pen drive bootable डिवाइस दिखाई देता है उसे, और फिर से वो Pen drive में से फाइल लेके आपको फिर से वो इंस्टॉलेशन का प्रोसेस दिखाता है। तो बार बार वही नहीं करना है, नहीं तो आप एक लूपिंग में चले जाओगे। फिलहाल तो आगे देखिए क्या है, गेटिंग रेडी। और ये आ, जब गेटिंग रेडी होता है तब सेवरल टाइम्स रिस्टार्ट भी होगा, दो तीन बार यहाँ पे रिस्टार्ट हो जाएगा। जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पे दूसरी बार भी रिस्टार्ट हो चुका है और फिर से यहाँ पे वो प्रोसेस हो जाता है। अब आप देख सकते हैं जस्ट मूवमेंट लिख के आ रहा है, मतलब अब हम बहुत नज़दीक है हमारे Windows इंस्टॉलेशन से, यानी कि हमने पुराना Windows को पूरा पूरा फॉर्मेट कर लिया, जो हैंग हो रहा था, जो करप्ट हो चुका था, उन सभी फाइल्स को हमने निकाल दिया और अभी नया Windows का लोगो आपके सामने फ्लैश हो चुका है दोस्तों। एंड उसके बाद यहाँ पे आ रहा है भाई आप पहले सिलेक्ट कर लो कंट्री, तो मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे कंट्री। कंट्री में मैंने इंडिया सेलेक्ट कर लिया है, इसे येस कीजिए। येस करने के बाद यहाँ पे वो पूछ रहा है कि भाई आपको कीबोर्ड लेआउट कौन सा रखना है, मैं यूएस का ही रखूँगा, चाइना वाइना गलती से मत सेलेक्ट करो, या फिर इंग्लिश इंडिया भी आप ले सकते हैं। चलो इंग्लिश इंडिया ले लेते हैं, यूएस का भी चलेगा। यहाँ पे बेसिकली वो कीबोर्ड लेआउट होता है। Want to add a second keyboard layout, no skip कर देना है, यहाँ पे सेकेंड कीबोर्ड लेआउट नहीं चाहिए। उसके बाद इंटरनेट कनेक्टेड नहीं, वो बोल रहा है कि भाई इंटरनेट कनेक्ट कर लो ताकि इंटरनेट से हम अपडेट कर ले। तो हमारा इंटरनेट कनेक्टेड नहीं था तो मैंने अभी उसे कनेक्ट कर लिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेटवर्क कनेक्टेड, नेटवर्क ज़रूरी है Windows 11 में, याद रखिए। और अगर आप लैपटॉप में तो बेसिकली वाईफाई से कनेक्ट करना पड़ेगा, अगर आपका सिस्टम है तो उसे लैन में वायर लगानी पड़ेगी, राइट, लैन कार्ड की वायर लगानी पड़ेगी। तो मैंने इंटरनेट को कनेक्ट कर लिया है। बेसिकली आप देख सकते हैं चेकिंग फॉर अपडेट्स।
तो यहाँ पे चेकिंग फॉर अपडेट्स होता है, फिर वो यहाँ पे before you continue your PC will restart है ना, यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको ये मैसेज आता है। तो यहाँ पे हमने नेक्स्ट नेक्स्ट किया तो उसके बाद सिस्टम एक दो बार रिस्टार्ट भी हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिस्टम दोबारा रिस्टार्ट हो चुका है। अपडेट्स वगैरह पूरे के पूरे डाउनलोड होने के बाद, इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि भाई आप अप टू डेट हो। इसके बाद आप अपने Windows का लॉगिन नेम सेट करोगे। Basically let's name your device, right. आप अपने डिवाइस को क्या नाम देना चाहते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे नाम देना चाहता हूँ skill course. Okay, skill course के बारे में मैं आपको बताऊँ कि ये बेसिकली हमारा एप्लीकेशन है, प्ले स्टोर के ऊपर अवेलेबल। और अगर आप कंप्यूटर हार्डवेयर डिटेल में सीखना चाहते हो, एस एम पी एस बदलना, या फिर आप सीखना चाहते हो मदरबोर्ड के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन, रैम कैसे निकाला जाता है, रैम कैसे अटैच करते हैं, रैम कैसे अपग्रेड करते हैं, या फिर ग्राफिक कार्ड कैसे इंस्टॉल किया जाता है, ऐसी ढेर सारी चीज़ों की जानकारी अगर आप एक जगह पे जाना चाहते हो, घर बैठे बैठे कंप्यूटर हार्डवेयर इंजीनियर बनना चाहते हो, जी हाँ सही सुना आपने, घर बैठे बैठे कंप्यूटर हार्डवेयर इंजीनियर बनना चाहते हो, तो स्किल कोर्स एप्लीकेशन पे कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स हमने डिज़ाइन किया है, जो कि घर बैठे बैठे फ्रीलांसिंग का जॉब करने का एक अपॉर्चुनिटी आपके लिए लेके आया है। तो भाई अगर आप साइड हसल करना ही चाहते हो पूरे वे से, कंप्यूटर में एस एन पी एस बदलना, एस एन पी एस के बारे में सारी जानकारी जानना, तो इस कोर्स को कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने खोल खोल के बताई है, सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे डिटेल में बताई है, और बहुत ही कम फीस में घर बैठे बैठे आप ये कोर्स सीख सकते हैं with I S O certificate. Yes, you heard it right, you get certificate after completion of the course. तो अभी इनरोल कीजिए, क्या पता कब प्राइस इसकी बढ़ जाए। तो डिस्क्रिप्शन में स्किल कोर्स नाम का एप्लीकेशन है, डाउनलोड इंस्टॉल कीजिए और कंप्यूटर हार्डवेयर इन हिंदी वाला कोर्स को इनरोल कर लीजिए घर बैठे बैठे सीखने के लिए और कुछ साइड अर्निंग करने के लिए। बेसिकली साइड हसल्स करने के लिए इसका, या कंप्यूटर हार्डवेयर इंजीनियर बनने के लिए इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होगा आपके लाइफ में इस कोर्स को अगर आप करते हो। फिलहाल मैंने कंप्यूटर को नाम दे दिया है स्किल कोर्स, और उसके बाद मैं नेक्स्ट बटन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैंने इसे नेक्स्ट कर दिया। एक बात और, जो मैंने नाम दिया उसमें मैंने स्पेस दिया था, उसकी जगह आपको अंडरस्कोर ऐड करना है। बेसिकली स्पेस यहाँ पे नहीं ले रहा है, पता नहीं, स्पेस तो जनरली हमने पहले भी यूज़ किया था बट इस केस में नहीं लिया, तो मैंने स्किल अंडरस्कोर कोर्स इस तरह से नाम दे दिया। और जैसे मैं नेक्स्ट करूँगा उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट पे आपको साइन इन करना यहाँ पे कंपलसरी है, तो इसके लिए आपके पास माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट होना ज़रूरी है। तो अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट नहीं तो वहाँ पे नीचे क्रिएट वन ऑप्शन भी दिया है, क्रिएट वन बटन पे क्लिक करके आप नया अकाउंट बना लीजिए। माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट होना बहुत ज़रूरी Windows 11 के लिए। तो मेरे पास ऑलरेडी है, मैं इसे नेक्स्ट करके साइन इन कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करूँगा, ईमेल आईडी, उसके बाद मैं पासवर्ड डालूंगा, उसके बाद मैं साइन इन बटन पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं फटाफट यहाँ पे मैं साइन इन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे उस ईमेल आईडी को पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है create a new pin, create pin पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे पासवर्ड देना बहुत ज़रूरी है भाई, सिस्टम को सिक्योर रखना है तो पासवर्ड देना है वन टू थ्री फोर। हाल ही में मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि भाई अपना नया लैपटॉप कैसे सेटअप करें। बेसिकली उसमें भी मैंने ये सारी चीज़ें बताई कि भाई पिन दे दो या फिर जो भी नया लैपटॉप आपने खरीदा है उसमें क्या क्या चीज़ें करनी पड़ती है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है नया लैपटॉप का सेटअप कैसे किया जाता है, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने वो वीडियो भी दे दिया है, वो आप ज़रूर चेकआउट करना। तो मैं यहाँ पे पासवर्ड पिन दे रहा हूँ जो कि आप किसी को नहीं बताएंगे, मैं एग्जाम्पल के लिए कोई भी दे रहा हूँ। और मैं यहाँ पे नेक्स्ट कर रहा हूँ। पिन देने के बाद मैं यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करूँगा।
उसके बाद यहाँ पे चूज़ प्राइवेसी सेटिंग्स आ जाएगी। क्या क्या ऑन रखना है आपका, आपकी डिवाइस का लोकेशन, फाइंड माई डिवाइस। अगर लैपटॉप है तो फाइंड माई डिवाइस ये ऑप्शन ऑन रखिए रखिए, क्योंकि अगर लैपटॉप चोरी हो गया तो भाई ये काम का ऑप्शन है आपके लिए, राइट, ट्रैक करने के लिए। और बहुत सारे ऑप्शन है, इन्हें एज इट इज़ रख सकते हैं। चाहिए तो आप एडवर्टाइजिंग वाले जो है ना वो ऑप्शन से यहाँ पे बंद भी कर सकते हो। तो मैं फिलहाल कोई ऑप्शन डिसेबल करने के लिए नहीं बोलूँगा, यहाँ पे एज इट इज़ ऑन रख के एक्सेप्ट कीजिए। उसके बाद लेट्स कस्टमाइज योर एक्सपीरियंस, तो ये सारी चीज़ें आप स्किप करोगे तो भी चलेगा, मेरे हिसाब से इसकी ज़रूरत नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट ने दिया है कि भाई आप किस चीज़ से रिलेटेड बेसिकली लैपटॉप यूज़ कर रहे हो तो वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, जिससे उससे रिलेटेड न्यूज़ लेटर्स वगैरह माइक्रोसॉफ्ट आपको प्रोवाइड करेगा। सो बेसिकली स्किप मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। और उसके बाद यहाँ पे use your phone from your PC, ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है, मतलब आप अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं पीसी के साथ। और इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया कि भाई अपना पूरा पूरा एंड्रॉयड फ़ोन या आईफोन आप डायरेक्टली कैसे उसके मैसेजेस या कॉल्स वगैरह सारी चीज़ें आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में कैसे देख सकते हैं, कैसे अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं अपने पीसी के साथ। ये विंडोज़ का एक नया फीचर है जो कि ये आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए, इसे आप स्कैन करके यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ क्योंकि इंस्टॉलेशन में इसकी ज़रूरत नहीं, बाद में भी ये ऑप्शंस आप कर सकते हैं सेटिंग्स, उसके लिए अलग सा मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया, ज़रूर चेक कर लेना। और उसके बाद फाइनली यहाँ पे always have to your recent browsing data, मतलब आपने जो ब्राउज किया उस पर्टिकुलर ईमेल आईडी से वो डेटा आपको एक्सेस करना है तो आप एक्सेप्ट भी कर सकते हैं, नॉट नाउ भी कर सकते हैं, it is up to you. ये कि भाई पुराना जो ब्राउजिंग डेटा है वो आपको एक्सेप्ट करना है तो यहाँ पे आ जाएगा। आपके ईमेल आईडी से जो चीज़ें आपने की है वो यहाँ पे वो सिंक्रोनाइज कर लेता है, वो अपडेट कर लेता है आपके ब्राउज़र के अंदर, ब्राउज़र यानी कि माइक्रोसॉफ्ट एज के अंदर बेसिकली। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनली इसने सारी चीज़ें कर ली है, आपको हाई बोल दिया है, getting things ready for you, आपके लिए कुछ चीज़ें रेडी हो रही है, यानी कि बेसिकली आपका जो कंप्यूटर का डेस्कटॉप वगैरह है, it this might take a few minutes. Again यहाँ पे आपको एक दो मिनट के लिए रुकना पड़ेगा, मैं भी रुकता हूँ, आप भी रुकिए, मतलब मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। ऑलमोस्ट देयर एंड ये रहा आपके सामने स्क्रीन गाइज। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका है डेस्कटॉप, मैं इसे कैंसिल कर लेता हूँ। ये पूरा पूरा डेस्कटॉप आपको दिखाई दे रहा है, टास्क बार दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे सबसे पहले तो आपको डेस्कटॉप के सारे आइकॉन चाहिए, तो उसके लिए करना क्या है, राइट क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे राइट क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले जाना है पर्सनलाइज के अंदर, और पर्सनलाइज के अंदर यहाँ पे नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा थीम्स, और थीम्स के अंदर बेसिकली यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है डेस्कटॉप आइकॉन सेटिंग्स, और डेस्कटॉप आइकॉन सेटिंग्स में आपको कंप्यूटर, यूज़र फाइल्स, नेटवर्क, जो जो आइकॉन्स आपको लगते हैं जैसे कंट्रोल पैनल वगैरह यूज़र को चाहिए वो सब अप्लाई करके ओके कर दीजिए। बाकी यहाँ पे डेस्कटॉप का बैकग्राउंड बदल सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, एप्लीकेशन नया इंस्टॉल करने कोई भी तो जाकर आप डाउनलोड करो, ब्राउज़र डाउनलोड कर लो, क्रोम ब्राउज़र वगैरह, वो बाकी सारी चीज़ें सेटअप करके आप दे सकते हैं उन्हें, राइट। और कुछ एप्लीकेशंस उनको चाहिए तो वो भी यहाँ पे आप करके दे सकते हैं यूज़र को, जो भी जिसका भी आप कंप्यूटर फॉर्मेट करो। तो और मैंने सारे स्टेप्स आपको बता दिए कि भाई अगर आपको एक कंप्यूटर फॉर्मेट करना है तो क्या क्या करना पड़ता है। बहुत सारी हरकतें करनी पड़ेगी, बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ेगी। हाँ, एक घंटे के अंदर ये सारी चीज़ें हो जाती क्योंकि Bootable Pen Drive अगर आपने ऑलरेडी बना के रखा है तो वही एक Bootable Pen Drive आप मल्टीपल पीसी के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हर एक पीसी के लिए अलग अलग प्रोडक्ट आईडी होगा, तो Windows की प्रोडक्ट आईडी उस पर्टिकुलर यूज़र को खरीदनी पड़ेगी या उस यूज़र की ओल्ड Windows से प्रोडक्ट आईडी आपको निकालनी पड़ेगी। उसके लिए ऑलरेडी वीडियो मैंने बनाया कि भाई कैसे आप प्रोडक्ट आईडी निकालते हैं। सो ये था पूरा पूरा Bootable Pen Drive बनाने का स्ट्रक्चर, जिससे आप डेफिनेटली थाउजेंड रुपीज़ कमा सकते हैं। तो कैसे कमाना है मैंने आपको बता दिया। भाई आप चार्ज करना शुरू कर दीजिए। आप कैसे आप लोगों को कांटेक्ट कर सकते हैं ये मैं आपको बताना चाहूँगा। बेसिकली अगर आपको किसी को भी कांटेक्ट करना है तो एक चीज़ करनी है आपकी व्हाट्सअप पे, जैसे आप ये चीज़ें सीख लेते हो तो आपके व्हाट्सअप पे आपको स्टेटस रख देना है कि भाई I am a computer doctor, right. आप कंप्यूटर में कुछ जानते हैं, राइट। या आपके फ्रेंड सर्कल में या आपके नेबर में जिनके पास भी कंप्यूटर है उनको आपको पहले बता देना है कि भाई मुझे Windows इंस्टॉलेशन आता है, आपकी कंप्यूटर को फास्ट करना है तो मैं करके दे सकता हूँ। आपको पहले एडवर्टाइज तो करनी पड़ेगी, आप जो सीख चुके हैं, जो सर्विस आप देना चाहते हो बेसिकली, और पैसे मांगने के लिए हिचकिचाना नहीं दोस्तों, राइट। क्योंकि आपने इस चीज़ के लिए टाइम दिया है, अपना टाइम दिया है सीखने के लिए, राइट। तो आपके पास ये टेक्निकल नॉलेज है, तो फिर आपका दोस्त रहने दो या फिर आपका कोई रिश्तेदार रहने दो। आप बेसिकली देखो, अगर वो रिश्तेदार का कंप्यूटर बंद है, वो किसी कंप्यूटर हार्डवेयर इंजीनियर वाले को बुलाता है तो ऑफकोर्स वहाँ पे उसे पैसे पे करने पड़ेंगे, तो आपको क्यों नहीं, हाँ सौ दो सौ रुपये कम ले लो, लेकिन भाई आप उनसे चार्ज करो। यही आपके क्लाइंट्स होते हैं। और जब बेसिकली आपके क्लाइंट वो एक बार बन चुके हैं, आपने उनको सर्विस दे दी, तो वो उनके फ्रेंड्स को बताने वाले, रेफर करने वाले। और दूसरा एक तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पे जस्ट डायल आपको पता ही रहेगा, जस्ट डायल पे आप अपना एज अ फ्रीलांसर रजिस्टर कर सकते हैं, कंप्यूटर हार्डवेयर इंजीनियर एज आपके एरिया के अंदर, राइट। उसके लिए पर आपको हार्डवेयर पूरा नॉलेज लेना पड़ेगा और उसके लिए कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स मैंने डिज़ाइन किया है, जो कि डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है स्किल कोर्स एप्लीकेशन पे, जहां से आप कंप्यूटर हार्डवेयर इंजीनियर बन सकते हैं घर बैठे बैठे। आप वो कंप्यूटर हार्डवेयर इंजीनियर बनने के बाद जस्ट डायल के ऊपर आप रजिस्टर कीजिए, लिस्टिंग कीजिए अपने आप को। फ्री लिस्टिंग भी अवेलेबल है, पेड लिस्टिंग भी अवेलेबल है। पहले फ्री लिस्टिंग करके देखिए कितने क्लाइंट आते हैं, फिर उसके बाद जो क्लाइंट आते हैं उन क्लाइंट को रिव्यू देने के लिए बोलिए। जैसे जस्ट डायल पे आपके ज़्यादा रिव्यू रहेंगे तो भाई आपके एरिया में, बट क्योंकि जस्ट डायल आपको एरिया वाइज पर्टिकुलर लोकेट करके देता है क्लाइंट्स को, तो अगर आप मेट्रो सिटीज़ में रहते हो तो भाई वेल एंड गुड, राइट। तो मेट्रो सिटीज़ में क्या कर सकते हैं आप, अपने पर्टिकुलर एरिया के अंदर जस्ट डायल को रजिस्टर कर सकते हैं। Computer hardware shop in Ghatkopar या फिर भांडुप या मुंबई, जो भी पर्टिकुलर रीजन है आप वहाँ पे वैसे लोकेट कर सकते हैं, जिससे ऑनलाइन क्लाइंट आपको मिलते हैं। ये हमने ऑलरेडी ट्रायल एंड टेस्टेड चीज़ें की है, ऑलरेडी हमारे स्टूडेंट्स ने ये करके देखा है और जस्ट डायल पे अभी भी स्टूडेंट्स को कॉल आते हैं हमारे।
क्योंकि उन्होंने अपना फ्री लिस्टिंग किया था और वहाँ पे अपने ही फ्रेंड सर्कल से रिव्यू डाल दिए थे। तो आप अपने फ्रेंड सर्कल से रिव्यू डाल दो और अच्छे रिव्यू रहेंगे तो लोग देखते हैं कि अरे हाँ ये है हमारे एरिया में कंप्यूटर रिपेयर वाला, इसको कॉल कर लेते हैं, तो आपको कॉल आ जाते हैं। बेसिकली आपका नंबर वगैरह वहाँ पे रहता है। और अगर एक बार आपने अर्निंग स्टार्ट किया तो वहाँ पे पेड लिस्टिंग कर दीजिए, three thousand rupees monthly listing रहता है, लेकिन वहाँ पे ढेर सारे अच्छे क्लाइंट्स भी आते हैं। जस्ट डायल या इंडिया मार्ट भी है, जस्ट डायल है, इंडिया मार्ट है, ऐसे ढेर सारे प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप क्लाइंट ले सकते हैं आपके स्पेसिफिक एरिया में, क्योंकि वो एरिया वाइज एडवर्टाइज होता है, एरिया वाइज लिस्टिंग होता है। जब किसी को भी कंप्यूटर रिपेयर करना है, मेट्रो सिटीज़ में तो ऐसा चलता है, मुंबई दिल्ली वगैरह में, जिसको भी कंप्यूटर रिपेयर करना है वो क्या करता है, डायरेक्टली जस्ट डायल पे या गूगल पे सर्च करता है, जस्ट डायल पे उसे नंबर मिलता है और उसके बाद वो डायरेक्टली कॉल लगाता है। तो अगर आपकी जस्ट डायल पे लिस्टिंग अच्छी है, रिव्यू अच्छे है, तो वही आपको कॉल आने वाला है ना। तो ये मैंने तरीका बताया कि भाई कैसे आप अपने अर्निंग को मैक्सिमाइज कर सकते हैं इस ऑफलाइन फ्रीलांसर अर्निंग को, लेकिन उसके लिए पहले सीखना पड़ेगा। तो सीखने के लिए पहले ये पूरा पूरा वीडियो आपने अच्छी तरह से देखना है और उसके बाद प्रैक्टिस भी करनी है। एक दो कंप्यूटर्स जो है आपके आसपास के जिनके कंप्यूटर्स फ्री में करके दो, बेसिकली पहली बार सीख रहे हो तो फ्री में करके दो प्रैक्टिस के लिए, और एक बार प्रैक्टिस होती ही चार्ज करना शुरू कर दो। तो मैंने सारी चीज़ें बता दी है, जो प्रोसीजर है वो मैंने बता दी है, क्योंकि ये सारे ट्रायल एंड टेस्टेड और प्रूवन मेथड है बेसिकली, और मेरे स्टूडेंट ने ऑलरेडी करके देखा है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए एंड मुझे बता दीजिए कमेंट सेक्शन में कि भाई आपने क्या किया, आपने अर्निंग स्टार्ट की नहीं की, आपको कैसा लगा ये वीडियो। बेसिकली अच्छा लगा है तो शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ जिनको कंप्यूटर हार्डवेयर में बहुत रुचि है, बहुत इंटरेस्ट है बेसिकली, तो उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। मैं मिलता हूँ कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और बस सीखते रहिए, लोगों को सिखाते रहिए, खुश रहिए। Bye bye.